Polymer का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Polymer जो है वो एक लार्ज मॉलिक्यूल होता है जिसे रिपीटेड सबयूनिट्स से बनाया जाता है, जिन्हें मोनोमर्स कहते हैं। यानी कि जैसे जो आपकी पानी की बोतल होती है, ये भी एक प्रकार के Polymer से बनती है। कुछ कपड़े भी Polymer से बनते हैं, जैसे कि नाइलॉन है वो एक Polymer है, और प्लास्टिक की जितनी भी चीज़ें होती हैं वो सारी एक तरीके का Polymer होता है। तो Polymer जो है वो एक लार्ज मॉलिक्यूल है जिसे अलग-अलग सबयूनिट्स को मिलाकर बनाया जाता है और इन्हें केमिकली एक दूसरे के साथ जोड़ा गया होता है। और पॉलीमर्स दो तरीके के हो सकते हैं। एक तो नेचुरल पॉलीमर्स होते हैं जिसको आप, जैसे कि जो आपका प्रोटीन है, जो हमारे शरीर में प्रोटीन होता है या डीएनए होता है, वो नेचुरल पॉलीमर्स हैं। इसके अलावा जैसे प्लास्टिक या नाइलॉन वगैरह के जो कपड़े होते हैं या प्लास्टिक की जो चीज़ें होती हैं वो आर्टिफिशियल या सिंथेटिक पॉलीमर्स हैं। तो नेचुरल पॉलीमर्स वो होते हैं जो प्रकृति में हूबहू वैसे ही पाए जाते हैं, जैसे सेल्यूलोज हो गया, प्रोटीन्स हो गया, नेचुरल रबड़ जो है वो सब नेचुरल पॉलीमर्स हैं। इसके अलावा सिंथेटिक पॉलीमर्स उन पॉलीमर्स को कहा जाता है जो इंसानों ने बनाए हैं, जैसे कि प्लास्टिक है या सिंथेटिक रबड़ है या फिर सिंथेटिक फाइबर्स जो होते हैं जैसे कि नाइलॉन, पॉलिस्टर वगैरह, तो ये सब जो हैं वो पॉलीमर्स हैं। इनकी, इनका जो है अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे कि बहुत सारे पॉलीमर्स की चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका पैकेजिंग में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा इनका क्लोथिंग में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे नाइलॉन और पॉलिस्टर से कपड़े बनाए जाते हैं। इसके अलावा मेडिकल डिवाइसेस बनाने के लिए या मेडिकल इक्विपमेंट में भी इसका इस्तेमाल होता है। इंजीनियरिंग में भी अलग-अलग तरीके के पॉलीमर्स का इस्तेमाल किया जाता है। और पॉलीमर्स जो हैं उनकी अगर प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो वो बहुत अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं, यानी कि बहुत फ्लेक्सिबल भी हो सकते हैं, उनमें स्ट्रेंथ भी अलग-अलग तरीके की हो सकती है, उनका रेजिस्टेंस भी अलग-अलग हो सकता है, जो कि केमिकल और टेम्परेचर को भी सहन कर सकते हैं। तो अलग-अलग प्रकार के पॉलीमर्स आते हैं तो उन्हें Polymer कहा जाता है। मतलब कहने का मतलब ये है कि जितनी भी ये प्लास्टिक की चीज़ें हैं या पॉलीथीन बैग्स वगैरह बने हुए होते हैं या कपड़े ऐसे हैं जैसे पॉलिस्टर हो गया, नाइलॉन हो गया, तो ये सब चीज़ें जिस मटेरियल से बनती हैं उसे Polymer कहा जाता है। इसमें अलग-अलग जो सबयूनिट्स हैं उनको मिलाकर अलग-अलग तरीके के पॉलीमर्स बनाए जाते हैं और जिन मटेरियल से ये पॉलीमर्स बनते हैं उनको मोनोमर्स कहा जाता है, जिनको केमिकली एक दूसरे से जोड़कर बनाया जाता है। और जैसे मैंने आपको पहले बताया, दो तरीके के होते हैं, आर्टिफिशियल यानी सिंथेटिक और नेचुरल। तो इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।